हरियाना के लोहारू में एक जली हुई बॉलेरो गाड़ी में जले हुए मिले नासिर और जुनेत के नरकंकाल के मिलने का मुद्दा आए दिन तूल पकड़ रहा है इस मामले में बजरंग दल के मोनु मानेसर पर लगातार आरोप लगाए जा रहे हैं दो राजियों के पुलिस का वो वांटेड भी है मोनु पर 20 दिन में दो हत्या और एक हत्या के प्रयास का आरोप लगा है इधर मोनु के कई वीडियो सुशल मीडिया पर भारल को रहे हैं मोनु मानेसर का पूरा नाम मोहित है और वो मानेसर का रहने वाला है वो पिछले 10-12 सालों से बज़न जल से जुड़ा हुआ है वो पिछले कुछ सालों से गौत असकरों से मुटभेड में मुख्य चहरे के तौर पर साबने आया है मोनु सुशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहता है और उसका अपना यूटूब चैनल भी है यूटूब चैनल पर दो लाग से ज़्यादा सब्सक्राइबर भी है साथी टुटर और फेस्बूक पर भी मोनु काफी एक्टिव रहता है हत्यार लहराना भी जैसे मोनु माने सर का शौक है पूरा सोचल मीडिया पेज हत्यार लहराने के वीडियो से पटा पड़ा है मामले के सामने आने के बाद मोनु माने सर ने सामने आकर घटना से अपना पल्ला जाड़ लिया था मोनु ने कहा घटना की रात वो गुरुग्राम में अपने साथियों के साथ एक होटल में मौजूद था और इस घटना से उसका कोई लेना देना नहीं है के जोरान कई न्यूस चैनलों पर मोनु ने इंटर्वियो की दिये अभी तक मोनु की गिरफतारी की कोई ख़बर नहीं आई है जिस शक्स को दो राज्यों के पुलिस खोज रही हो वो वीडियो बनाते हुए भूम रहा हो ये बात कुछ हजब नहीं होती हाला कि मोनु ने अपने बचाओं में कई CCTV पोटेज भी जारी किये हैं जिसमें वो अपने घर और होटल में नजर आ रहा है मोनु ने अपने बयान में भी कहा था वो घटना वाली रात अपने दोस्तों के साथ था जो भी आरो पे ठाणा गोविंदगड के छेतर से अमारे उपर लगाए जा रहे हैं वो बिलकुल निरादार है बजरंग दल की कोई टीम वाँ पे नहीं थी और वो घटना बहुत ही दुर भाग गया पूरण है जो हमने सोसल मेडिया से पता लगा है जो भी वाँक्ती हो उनके खिलाब सक्त से सक्त कारवाई की जाए चाहे कोई भी हो उसमें कोई भी दोसी बखसा ना जाए और उसमें मैं और मेरी टीम बजरंग दल की कोई भी वाँक्ती उसमें नहीं है और जो भी वाँक्ती इसमें है उसमें सक्त से सक्त कारवाई करे वो तसकरी की सुचना मिलती है क्योंकि तसकरों में आए दिन किसी ना किसी बात को लेकर मद्वेद होता रहता है। रेकॉर्ड नहीं मिला है।